जिस तरह अशुद्धियां पानी में घुल जाती हैं, तलहटी में जमा हो जाती हैं, ठीक उसी तरह बुरी भावनाएं हमारे दिल में डेरा जमा लेती हैं। ना ये हमें चैन से जीने देती हैं और ना ही दूसरों को। पानी को साफ करने के लिए बार बार उसके अंदर से गंदगी को निकालते रहना पड़ता है। ठीक उसी तरह मन को सुखी रखने का सिर्फ एक ही तरीका है, किसी के बारे में बुरा मत सोचो, न करो, किसी से बैर मत करो, जहां तक हो सके दूसरों की मदद करो।
मैं आपका इशारा समझ गई हूँ साईं। अब मैं इस तालाब को जरूर साफ करूंगी।
दाता ने दो हाथ दिए हैं, सेवा सत्कर्मों के लिए हैं। झूठी राह पे क्यों तू जिए है, नेक राह ही है हर का काम।
कहीं मैंने त्र्यंबक दादा को सच बता के गलती तो नहीं की? वो गुस्से में कुल्हाड़ी लेके निकले हैं, कहीं कुछ गलत ना कर बैठे। अगर आई बाबा को बताऊंगी तो वो परेशान हो जाएंगे।
अम्बा, यहाँ क्यों खड़ी हो?
बाबा कुछ नहीं।
किसी को बताया तो नहीं ना?
बाबा मैं चलता हूँ, नगर जाकर खाद और दवाई ले आता हूँ।
बेटा, जब पैसे नहीं है तो नगर जाकर तू दवा और खाद खरीदेगा कैसे?
बाबा पैसों का इंतजाम हो गया है,
हो गया? पर कैसे?
कुछ साल पहले सहेली को उधार दिए थे, हमें जरूरत पड़ी तो उससे मांग लाई।
बुआई से पहले खाद और दवाई लाकर घर में रख देता हूँ। चलता हूँ।
चिंतामणि दादा को भी बता दूं क्या? दादा, मुझे आपसे कुछ बात करनी है।
बताओ क्या हुआ?
दादा वो
चिंतामणि दा, दादा अच्छा आप नगर के लिए निकले नहीं।
पर हुआ क्या है?
दवा के लिए शहर जाने की आवश्यकता नहीं। माधवराव जी ने अपने खेतों के लिए नासिक से दवा और खाद मंगवाए हैं। साईं के कहने पर उन्होंने हमारे खेतों के लिए दवा और खाद भेजे हैं। आज ये दवा डलवा देते हैं, दो दिन बाद बीज बोना शुरू कर देंगे।
साई को सबकी चिंता है। चलो चलो अभी खेत पर जाकर दवाई डाल देते हैं।
दादा मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है।
थोड़ी देर में आता हूं, फिर बता देना।
दादा, आज इस रास्ते से हम क्यों जा रहे हैं?
माधवराव जी ने हमारी इतनी मदद की, उनका धन्यवाद देना तो बनता है। इस समय वो चावड़ी पर ही होते। माधव जी नमस्कार।
नमस्कार चिंतामणि।
आपने हमारे लिए जो किया उसका आभार प्रकट करने के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है।
मैंने मैंने क्या किया है?
मदद करके जताना नहीं चाहते, यही तो आपकी महानता है। आपकी दी हुई खाद और दवाई से अब मेरा खेत अगली फसल के लिए तैयार है। भले आदेश साई का हो, पर खाद और दवाई तो आपकी ही थी ना। जब अपनों ने साथ छोड़ा तब आपने मदद का हाथ आगे बढ़ाया। आप तो मेरे लिए भगवान समान है।
तुम्हें कोई गलतफहमी हुई चिंतामणि, मैंने तुम्हें कोई दवाई या खाद नहीं दी, ना ही साई ने मुझे कभी ऐसा कुछ करने के लिए कहा। मैं तो खुद अपने खेतों के लिए खाद लेने कल नगर जाने वाला हूं।
आपने नहीं तो फिर किसने की?
साई कहाँ है?
भाऊ, तुमने कहीं साई को देखा?
हाँ, थोड़ी देर पहले कुएं के पास देखा था।
ठीक है। साई, माधव जी ने तो मुझे खाद नहीं भेजी थी, फिर कौन है वो फरिश्ता जो मेरी मदद कर गया?
पानी आज बहुत साफ है।
हाँ साई, पर आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया।
कभी कभी मैं स्पष्टता के लिए पानी को निहारता हूं।
साई, कुछ दवा और खाद की व्यवस्था की है मैंने, उसे आप दादा तक पहुंचवा दे, क्योंकि मुझे पता चला है कि इस खाद और दवा के लिए वो बहिनी के गहने गिरवी रखने वाले हैं। मेरे पास काफी मात्रा में खाद और दवा है। छोटे भाई के पास संसाधन होने के बाद भी अगर बड़े भाई को गहने गिरवी रखने पड़े तो लानत है मुझ पर।
तो तुम उसे खुद क्यों नहीं दे देते?
अगर मैं दूंगा तो वो निश्चित ही नहीं लेंगे, इसलिए आपसे विनती कर रहा हूं। सरकार हर बार लोगों को धोखा देते हैं, पर इस बार मैं ऐसा नहीं करने दूंगा। पहले साठे जी से शिकायत करूंगा, उसके बाद दादा को सारी बातें बताऊंगा।
सरकार की शिकायत करेगा? हाँ,
शिकायत करने के लिए बचेगा तब शिकायत करेगा ना।
इसको तब तक कूटो जब तक इसे अपनी जुर्रत का एहसास ना हो जाए। मारो इसे!
मारो।
बहुत ताकत दिखा रहा था ना, अब तेरी इसी कुल्हाड़ी से मैं टुकड़े टुकड़े करूंगा तेरे।
रुक, रुक डरपोक, रुक। दादा, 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 आपने क्या किया?
तुझ पर आरोप लगाया था, तुझे दूर किया था, उसका प्रायश्चित किया।
दादा नहीं, दादा, दादा।
साईं, आप कुछ करते क्यों नहीं है?
मैं कुछ नहीं कर सकता गोदावरी जी,
साईं, मुझे पता है आप ही कुछ कर पाएंगे। मैं आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं, कोई चमत्कार कीजिए।
मैं इसकी मदद नहीं कर सकता।
साईं, आपके अलावा हमारी कोई उम्मीद नहीं है। आप ही मना कर देंगे तो हम क्या करेंगे?
तुम्हें क्यों इसकी फिक्र हो रही है? तुमने तो अपना सब कुछ बांट लिया है ना?
साईं, साईं वो मेरे जीवन की सबसे बड़ी भूल थी, पर अब मैं सच जान चुका हूं। वो सब कुलकर्णी सरकार की चाल थी। वो हमारी सफलता से, हमारे बढ़ते रुतबे से जलते थे, इसीलिए उन्होंने ऐसी गंदी चाल चली और हमें बांट दिया।
परिवार कोई मिट्टी का खिलौना नहीं है जो आसानी से टूट जाए। अगर प्यार और रिश्तों का बंधन मजबूत हो तो परिवार को कोई नहीं तोड़ सकता।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं साईं। अब हम सब सबक सीख चुके हैं। हमें समझ आ गया है कि हमारी ताकत हमारी एकता में है और अब कोई भी चीज हमें एक दूसरे से अलग नहीं कर सकती। हम एक परिवार है, एकजुट है और हमेशा रहेंगे। हमारा परिवार एक एक घर की तरह है साईं, और अगर आई बाबा उस घर की छत है तो चिंतामणि दादा उस घर की नींव, और नींव के बिना तो घर नहीं टिक सकता ना साईं। इसलिए मैं आपसे विनती करती हूँ, आप इन्हें ठीक कर दीजिए साईं, आप इन्हें ठीक कर दीजिए।
आनंदी, तुम्हारी भावनाएं बहुत अच्छी हैं, मगर सच्ची तभी लगेंगी जब घर को बांटने वाली वो लकीर मिट जाए। अगर वो लकीर मिट गई तो शायद मैं इसकी कुछ मदद कर सकूंगा।
अगर ऐसी बात है तो मैं खुद जाकर उस लकीर को मिटा दूंगा, लेकिन आप मेरे दादा को ठीक कर दीजिए साईं।
तो फिर तुम यहां खड़े क्यों हो? चिंतामणि को छोड़कर जिन जिन लोगों ने बंटवारा चाहा था वो घर जाएं और उस लकीर को मिटा दें। चिंतामणि के पास वक्त बहुत कम है।
जी साईं।
साईं, चिंतामणि के पास वक्त नहीं। जी, आप क्या कह रहे हैं?
गोदावरी जी, मुझे वो कौड़ियों की माला दीजिए।
ना मांगू दुआ ना चाहूं मेहर, ना मांगू दुआ ना चाहूं मेहर, बस तेरा करम हो शाम सहर। ना मांगू दुआ ना चाहूं मेहर, बस तेरा करम हो शाम सहर। राही को दिखाए राह गुजर, बस एक नजर तेरी एक नजर। रहम नजर साईं, रहम नजर, रहम नजर साईं, रहम नजर, रहम नजर साईं, रहम नजर। बंदे हैं हम सारे उसके, बंदे हैं हम सारे उसके, सबका मालिक एक। shraddha aur saburi रख कर काम किए जाने एक। कोई भी राह कोई भी सफर, कोई भी राह कोई भी सफर, उस तक पहुंचे हर एक डगर। राही को दिखाए राह गुजर, बस एक नजर तेरी एक नजर। रहम नजर साईं, रहम नजर,
मिट गई रेखा, अब जल्दी चलो।
रहम नजर, रहम नजर साईं, रहम नजर मेरे साईं।
मेरे साईं।
दादा, दादा आप ठीक है ना?
हाँ, मैं अब ठीक हूँ।
साई के चमत्कार से चिंतामणि ठीक हो गया।
गोदावरी जी, ये तो उस बंटवारे की पीड़ा थी जो इस घाव के रूप में प्रकट हुई। बंटवारे की लकीर मिटा दी तो यह जख्म भी ठीक हो गया।
साईं, अब हमारे बीच कोई लकीर नहीं बनेगी।
गोपी बेटा, आज के बाद मैं तुझे कभी तेरी दमयंती आई से दूर नहीं करूंगी।
अंबा, तुम कुछ कहना चाहती हो?
हाँ आई बाबा, अब मेरा यहाँ से जाने का समय आ गया।
अंबा, ये तो क्या कह रही है? तू भी तो इस घर का हिस्सा है।
मैं इस परिवार का हिस्सा बनने लायक नहीं हूँ आई। इस परिवार का क्या, मैं तो किसी भी परिवार का हिस्सा बनने लायक नहीं हूँ।
आज मुझे दिख रहा है कि मैं कितनी गलत थी जो अपने ही परिवार में दरार पैदा कर दी।
दरार तुमने पैदा की? मैं कुछ समझा नहीं।
घर का बंटवारा मेरे वजह से हुआ था दादा। सब में मतभेद, शक, गलतफहमियां मैंने ही पैदा की थी।
क्या?
अम्बा, ये तुम क्या कह रही हो?
बच्चे संभालना, सास ससुर की सेवा, ये तो एक औरत का सुख है। ये काम की गिनती में कहाँ से आया? काम तो आप करती है, वो भी मेहनत वाला। आज मुझे एहसास हो रहा है कि कहीं ना कहीं मैं ही गलत थी, इसीलिए तो अपने परिवार को भी नहीं संभाल पाई। लेकिन जो हुआ उसने मुझे बहुत कुछ सिखा दिया। अब मैं इस घर में आप सब पर बोझ बनकर नहीं रहूंगी, अपना नया रास्ता चुनूंगी और यही मेरा पश्चाताप होगा, क्योंकि जो मैंने किया है उसके बाद मुझे यहाँ रहने का कोई हक नहीं है।
और ख्याल रखिएगा कि आपका ये सपना दूसरे सपने के टूटने का कारण ना बने।
साईं, जब मैंने आपको अम्बा से जुड़े सपने के बारे में बताया था तो आपने मुझसे कहा था कि कहीं ही एक सपना तुम्हारे दूसरे सपने को तोड़ ना दे। कहीं आप इसी सपने के बारे में तो नहीं कह रहे थे? क्या आपके कहने का मतलब ये था?
तुम्हें शर्म नहीं आई अम्बा, अपने ही परिवार को तोड़ दिया।
मुझे अब एहसास हो रहा है बाबा कि मैं कितनी बुरी हो चुकी हूँ। मैं तो आप सबके माफी के भी लायक नहीं हूँ।
अम्बा, अभी अभी गंगाधर जी का परिवार पूरा हुआ है और तुम यहां से जाकर उसे फिर एक बार अधूरा करना चाहती हो। जिस तरह तुम किसी की बातों में आकर बहक गई थी, उसी तरह तुम्हारी बातों में आकर तुम्हारे भाई बहक गए थे। गलती सबसे हुई है, पछतावा भी सबको है, तो माफी भी सभी को मिलनी चाहिए ना। अंबा, तुम्हारे साथ जो हुआ इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी। ये तुम्हारे पति के कर्म है, जिसका फल भी उसे मिलेगा। और ये बात तुम सबको याद रखनी चाहिए कि कोई भी अपने कर्म फल से नहीं बच सकता। तुम्हारी गलती ये थी कि तुम अपने परिवार पे विश्वास ना करके किसी और पे विश्वास कर रही थी, जो तुम्हारे जरिए तुम्हारे परिवार से बदला लेना चाहता था। तुम सोचती थी कि तुम्हारे दुख को तुम्हारे परिवार वाले समझ नहीं रहे, इसलिए एक तरह से तुम भी तो बदला ही ले रही थी। प्रतिशोध इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है।
आज त्र्यंबक ने विवेक से काम न लेकर क्रोध में कुलकर्णी सरकार को ललकारा, जिसके कारण चिंतामणि को चोट आई। हमें प्रतिशोध लेने के बजाय खुद को इतना दृढ़ करना चाहिए, इतना मजबूत बनाना चाहिए कि चाहे कैसी भी परिस्थिति आ जाए वो हमें प्रभावित ना कर सके।
मैं समझ गई साई।
और मैं भी अब मुझे किसी से कोई बदला नहीं लेना है। मैं बस अपने परिवार के साथ अपना घर फिर से बनाना चाहता हूं, और उस परिवार में अंबा भी शामिल है।
हाँ अंबा, तुम कहीं नहीं जाओगी, हम सब यहीं एक साथ रहेंगे।
हाँ अंबा।
साईं, हमें आशीर्वाद दीजिए।
राम जी भला करें।
सरकार, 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 सरकार,
सरकार, सरकार, सरकार, सरकार,
क्या हुआ? सुबह सुबह क्यों चिल्ला रहे हो?
सरकार, जिन जंगली जानवरों को हमने त्र्यंबक के खेतों को उजाड़ने के लिए पकड़ा था, उन्हें हमने गौशाला में बांध रखा था। कल रात को वो गौशाला का दरवाजा तोड़कर भाग गए और उन्होंने हमारा सारा खेत उजाड़ दिया सरकार।
सारी फसल बर्बाद कर दी सरकार।
हाँ सरकार,
क्या?
हाँ
मूर्खों, किसने कहा था गौशाला में जंगली जानवरों को बांधने के लिए? जानते हो ना तुम, गौशाला का द्वार लकड़ी का है, वो जानवर कभी भी तोड़ सकते हैं उसे। मूर्ख कहीं के गधे, हाँ, एक काम ठीक से नहीं कर सकते तुम लोग। किसने कहा था तुम्हें? किस किसने कहा था? किसने कहा था? बताओ, बताओ किसने कहा था? बताओ किसने कहा था? किसने सुझाव दिया था ये? बताओ किसने सुझाव दिया था? किसने सुझाव दिया था?
छोटे मालकिन, छोटे मालकिन, छोटे मालकिन। सरकार, पर छोटी मालकिन का हुक्म हम गरीब कैसे टाल सकते हैं सरकार?
सारी फसल बर्बाद हो गई।
कहो, क्या तुमने जंगली जानवरों को गौशाला में रखने के लिए कहा था? क्यों कहा था?
ससुर जी, मुझे लगा आपकी तो आए दिन किसी न किसी से दुश्मनी होती रहती है, क्या पता कब जरूरत पड़ जाए। लेकिन क्या करूं, मैं तो आपकी बहू हूँ, एक औरत हूं ना, मुझे कैसे पता होगा कि जंगली जानवर इतने खतरनाक होते हैं। लेकिन आपके चमचों को तो पता होना चाहिए था ना, आखिर बरसों से आपकी संगत में रहे हैं, क्यों?
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.